हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन। मैं हूं आपका दोस्त वाईडी और आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं plusminus के ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में। स्वागत है साथियों आपका इस हिंदी के 10 मिनट शो में। और आज हम लेकर उपस्थित हुए हैं आपके सामने कुछ लोकोक्तियां और लोकोक्तियों से संबंधित अर्थ लेकर के भी मैं आपके सामने आया हूं। तो कुछ लोकोक्तियां आपके सामने यहां पर दी गई हैं। ये वे लोकोक्तियां हैं दोस्तों जो परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण हैं, बार बार परीक्षाओं में पूछी जा रही लोकोक्तियां हैं। तो बने रहिए मेरे साथ लगातार 10 मिनट, उसके बाद आप खुद बताएंगे कि वास्तव में मजा आ गया। चलिए आज हम बात करते हैं दोस्तों। देखिएगा, लोकोक्ति और मुहावरे दोनों पैरेलल चलते हैं। लोकोक्ति और मुहावरे बच्चे रटने बैठते हैं, रटना नहीं है मेरे दोस्त, रटना नहीं है, बिल्कुल रटना नहीं है। समझी जा सकती हैं, लोकोक्तियों को समझ करके उत्तर दिया जा सकता है। तो सुनना, चार विकल्पों में से आराम से छांट लेते हैं हम लोकोक्ति का अर्थ। अंधों में काना राजा होना। अंधों में देखो, यहां पर एक तो लोकोक्ति में और मुहावरे में अर्थ बताता हूं दोस्तों। यहां पर होना होना नहीं लिखा हुआ है, ये होना है ना मुहावरे की पहचान है सामान्यतया। तो यहां पर इसका मतलब ये मुहावरा नहीं है। देखो यहां पर होना नहीं है, यहां पर होना नहीं है, यहां पर भी होना नहीं है। आप कहीं भी देखोगे तो यहां पर होना लास्ट में होना नहीं पाया जाएगा। देखो यहां पर होना लिखा हुआ नहीं है, शब्द लिखा हुआ नहीं है। तो जहां होना शब्द नहीं मिले आपको, यकीन मानना 95% मानना कि वह लोकोक्ति है, मुहावरा नहीं है। लोकोक्ति और मुहावरे में आपसे डिफरेंस कोई पूछता भी नहीं है। सीधा पूछता है इस लोकोक्ति का भावार्थ क्या होगा, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या होगा। वाक्य में प्रयुक्त करके जरूर पूछा जा सकता है कि इस लोकोक्ति को वाक्य में प्रयोग करके बताइए, मुहावरे को वाक्य में प्रयोग करके बताइए। तो देखिए दोस्तों, पहली लोकोक्ति आपके सामने क्या है। पहली लोकोक्ति है अंधों में काना राजा होना। मतलब अज्ञानियों में थोड़े से ज्ञानी की भी चल जाती है और उसे राजा समझ लिया जाता है। तो आप इसका अर्थ क्या लगाएं, इसका अर्थ लगाएं कि अज्ञानियों में अल्पज्ञ, क्या दोस्तों, अल्पज्ञ का मतलब अल्प ज्ञान वाला ही श्रेष्ठ माना जाता है। अल्पज्ञ का सम्मान, अल्पज्ञ का सम्मान हो जाता है दोस्तों, ध्यान रखना। अज्ञानियों में अल्पज्ञ ही पूजनीय है, ध्यान रखना। बिल्कुल ही जिनको कुछ पता नहीं है उनके बीच में तो थोड़े से ज्ञान वाला आदमी ही अपने आप को श्रेष्ठ दिखाने का प्रयास करेगा और उसका सम्मान किया जाता है। अब दूसरी लोकोक्ति पर आओ। अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ सकता, ऐसा कहा जाता है। लेकिन दोस्तों ये कहावत, ये लोकोक्ति आपको वहीं काम में लेनी है, सिर्फ आपको याद करने के लिए, सिर्फ आपको परीक्षा के लिए काम में लेनी है। हम तो अकेले रहकर भी बहुत कुछ कर सकते हैं, आपको याद रखना चाहिए। हमारी सफलता में हो सकता है बहुत सारे लोगों का सहयोग हो, लेकिन क्रैक हमें ही करना है, सफल हमें ही होना है, मेहनत हमें ही करनी है। तो हम अकेले रहकर भी भाड़ फोड़ सकते हैं। यहां पर यह हुआ इसका अर्थ कि अकेला आदमी या फिर संगठन में शक्ति होती है। आप इसका यूं भी लगा सकते हैं, संगठन में शक्ति होती है दोस्तों, संगठन में तो शक्ति होती है, अकेला आदमी कम सफल होता है, आदमी अकेला लक्ष्य तक पहुंचने में उसे कठिनाइयां आती हैं, ऐसा आप इसका अर्थ लगा सकते हो। अपना हाथ जगन्नाथ लिखा हुआ है, अगली लोकोक्ति है, क्या लिखा हुआ है? अपना हाथ जगन्नाथ। भाई अपना कार्य स्वयं करो तो श्रेष्ठ होता है, अपना कार्य स्वयं करें तो बहुत अच्छा जाता है, और अपना कार्य हम अगर किसी दूसरे से, किसी अन्य से करवाएंगे तो निश्चित तौर पर उसमें कुछ ना कुछ कमी रह जाएगी दोस्तों, याद रखना। इसलिए आदमी को सदैव ही क्या रहना चाहिए? अपने हाथ जगन्नाथ, अपना कार्य स्वयं करना चाहिए। अपना कार्य स्वयं करें तो सिद्ध होता है, वो कार्य क्या होता है? सिद्ध होता है, वो निश्चित ही टारगेट तक पहुंचता है दोस्तों। अगली लोकोक्ति देखो, अपनी करनी पार उतरनी। जैसा आप करोगे वैसा ही आपको फल मिलेगा दोस्तों। तो ध्यान देना, अपने कर्म का फल, अपने कर्म का फल, अपने कर्म का फल अपन को ही मिलता है, अपन को ही या स्वयं को ही मिलता है, स्वयं को ही मिलता है। आप यूं भी कह सकते हैं दोस्तों, अपनी करनी पार उतरनी। कर्म भाग्य पर भरोसा करना चाहिए, केवल भाग्य पर नहीं दोस्तों। पहले कर्म करना चाहिए फिर भाग्य पर भरोसा करना चाहिए। अकेले भाग्य पर भरोसा मत करना। क्यों करेंगे, कैसे करेंगे दोस्तों? देखो पहले काम करेंगे उसके बाद छोड़ेंगे ना ईश्वर पर कि भैया हमने तो हमारी तरफ से 100% दिया है, अब आप जानो हमने हमारी तरफ से कोई कमी नहीं छोड़ी है। तो अपनी करनी पार उतरनी, अपना जैसा कर्म होगा वैसा ही हमें फल मिलेगा दोस्तों। अगला सुनिएगा, अगली जो लोकोक्ति है आपकी क्या है? अपनी अपनी डफली अपना अपना राग। अपनी अपनी डफली अपना अपना राग का मतलब क्या हुआ? फूट पड़ जाना। क्या हुआ दोस्तों? फूट पड़ना। फूट पड़ने का मतलब क्या हुआ? एक ही परिवार में अलग अलग तरह के निर्णय होने लगते हैं। एक ही परिवार में अलग अलग तरह के निर्णय होने लगते हैं तो लोग कहते हैं कि इस परिवार में तो अपनी अपनी डफली अपना अपना राग हो गया भैया। इस परिवार में संयोग मतलब आप संयुक्त रूप से कोई भी फैसला नहीं होता, यूं कह सकते हैं। अगला देखिएगा, बेहतरीन लोकोक्ति है, अक्ल बड़ी की भैंस। अरे भैया भैंस ही बड़ी है मेरे हिसाब से तो, अक्ल का क्या बड़ा भाई। अक्ल तो हम यूं कह सकते हैं कि एक भाव है और भैंस तो प्रैक्टिकल हमारे सामने दिखती है भैया, तो भैंस ही बड़ी है। अक्ल को हमने आज तक देखा ही नहीं है। लेकिन ये लोकोक्ति एक्चुअल में ऐसे थी नहीं भाई, ये लोकोक्ति एक्चुअल में असल में ऐसे थी ही नहीं। तो सर लोकोक्ति कैसे थी? लोकोक्ति थी कि अकल बड़ी की बहस, नोट भैंस, भैंस नहीं बहस। तो फिर भी मैंने अब ये मुख सुख के कारण, चूंकि हम मुख सुख चाहते हैं इसलिए हमने बहस बहस को हमने भैंस बोलना प्रारंभ कर दिया है, तो याद रखना। अब इसमें क्या कह सकते हो आप कि शारीरिक बल से ज्यादा बौद्धिक बल मजबूत होता है। शारीरिक बल से, कौन से बल से? शारीरिक बल से। दोस्तों याद रखना, शारीरिक बल से ज्यादा बौद्धिक बल महत्वपूर्ण है, बौद्धिक बल महत्वपूर्ण है, बल महत्वपूर्ण है, ये याद रखना है दोस्तों। शारीरिक बल से ज्यादा बौद्धिक बल महत्वपूर्ण है। अकल से बहुत सारे काम हो सकते हैं। इसके लिए अकल वाला एक मुहावरा और एक लोकोक्ति बनती है कि अकल के भरोसे या अकल के बिना ऊंट नंगे पैर चलता है, तो ये भी आप याद रख सकते हैं। अगला देखो, अगली लोकोक्ति देखो, गोद छोरा गांव में डिंडोरा। अरे भैया, चीज अपने पास हो, वस्तु अपने पास हो, हर बिना वजह अनावश्यक रूप से व्यर्थ ही दूसरी जगह उसको तलाशते फिरते हैं। तो आप कह सकते हैं वस्तु नजदीक होने के बाद भी, वस्तु नजदीक होने के बाद भी, नजदीक होने के बाद भी, होने के बावजूद अन्यत्र, अन्यत्र क्या कहा मैंने, अन्यत्र तलाशना, अन्यत्र तलाशना। तो दोस्तों ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण लोकोक्ति हो जाती है। चीज अपने पास में है, हम दूसरी जगह उसे ढूंढते फिरते हैं। ऐसा होता है ना दोस्तों अपने पास, अपने साथ कई बार। अगली लोकोक्ति देखो, घर खीर तो बाहर खीर। मतलब ये हुआ दोस्तों कि घर में अगर आपको मान सम्मान मिल रहा है, घर में अगर आप संपन्न हैं तो बाहर भी आपको मान सम्मान मिलेगा। तो आप कह सकते हैं कि घर में सम्मान होने पर, घर में सम्मान होने पर, ये खीर का मतलब खीर ही नहीं है, घर में खीर मिलेगा मतलब होता है कि घर में आपकी इज्जत है भैया। घर में सम्मान होने पर, सम्मान होने पर बाहर भी सम्मान मिलता है, बाहर भी सम्मान मिलता है। तो इसका अर्थ ये हुआ साथियों, चिराग तले अंधेरा। नवी लोकोक्ति आपके सामने आने जा रही है, चिराग तले अंधेरा। आप यूं कह सकते हैं कि अपने नजदीक ही, अपने नजदीक आसपास रहने वाले लोगों में ही आप कमियां ढूंढना बंद कर देते हैं। आप अपने आसपास के माहौल में आप कमी ढूंढना बंद कर देते हैं। मतलब अपने आसपास की नजदीक की कमियां, नजदीक की कमी को नजरअंदाज करना, नजरअंदाज करना, नजरअंदाज करना, नजदीक की कमी को नजरअंदाज करना, चिराग तले अंधेरा। इधर देख लो दोस्तों, घर का जोगी जोगना आन गांव का सिद्ध। बहुत बेहतरीन लोकोक्ति है भाई ये लास्ट वाली लोकोक्ति। अरे घर का जोगी जोगना आन गांव का सिद्ध का मतलब होता है दोस्तों कि घर में कितना ही प्रतिष्ठित व्यक्ति हो, घर में कितना ही माननीय सम्माननीय व्यक्ति हो, लेकिन हम उसकी बातों को तवज्जो नहीं देते हैं। बाहर का कितना ही अवगुणी व्यक्ति हो, बाहर का कितना ही मूर्ख व्यक्ति हो, लेकिन अगर वो कोई भी हमें बात कहता है तो उसकी बातों से हम ज़्यादा प्रभावित होते हैं। तो इसका अर्थ क्या हुआ सर? इसका अर्थ हुआ कि परिचित लोगों को कम महत्व देना। कैसे लोगों को दोस्तों? चिर परिचित या पुराने लोगों को जो जिनको हम जानते हैं, तो आप कह सकते हैं परिचित को कम सम्मान देना, कम सम्मान देना। तो ये तो जोगी जोगना हो गया। और आन गांव, ऐसा ही दूसरे गांव का अगर कोई आया है तो उसका अधिक सम्मान होता है। तो दोस्तों ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप लगातार बने रहिएगा plusminus के साथ। मैं मिलता हूं आपका दोस्त फिर एक नए वीडियो के साथ, इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।